यह कहानी नहीं, रियल स्टोरी है। UJJAIN ट्रैफिक थाने के हेड कांस्टेबल दयाराम गोंदिया की वे 30 साल से पुलिस में अपनी सेवाएं दे रहे हैं, लेकिन जन्मतिथि ने ऐसी गफलत पैदा की कि 8 साल पहले ही 30 जून को उनके रिटायरमेंट ने दस्तक दे दी। जी हां, UJJAIN ट्रैफिक थाने के हेड कांस्टेबल दयाराम गोंदिया भागे भागे UJJAIN से 28 जून को गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर राजेश राजोरा के पास पहुंचे और जन्मतिथि की गफलत बताई। ये भी कहा कि 4 साल से जन्मतिथि सुधारने की फाइल चल रही है। जिस सरकारी तंत्र और उसकी कार्यशैली पर सवाल उठते हैं, उसी सिस्टम में दयाराम की फाइल तुरंत बुलवाई गई, दस्तावेज देखे गए और गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा से बात करके 24 घंटे में निर्णय किया गया। 29 जून 2021 को आदेश जारी हुए, जिसमें जन्मतिथि 15 जून 1959 के स्थान पर 15 जून 1967 लिखी गई। यानी जो दयाराम 30 जून 2021 को रिटायर होने वाले थे, अब 30 जून 2029 को रिटायर होंगे। दयाराम UJJAIN से आए, वल्लभ भवन गए, दस्तावेज दिखाए, गृह मंत्री ने दखल दिया, तब 24 घंटे में नया आदेश हाथ में मिला। बोले 30 जून बीत जाती तो कोर्ट का ही रास्ता बचता। अब 8 साल और महाकाल नगरी की सेवा कर सकूंगा।
कि मेरी जन्म दिनांक मेरे SR में गलत लिखी थी, जैसे ही मुझे सन 2018 में मालूम पड़ा, मैंने आवेदन दिया SP महोदय जिला UJJAIN को। फिर वो प्रक्रिया चलती रही, यहाँ से मेरी फाइल फिर वो पुलिस मुख्यालय भोपाल चली गई। वहाँ से फिर कुछ त्रुटि हुई तो यहाँ आई फाइल, जो भी दस्तावेज मांगे मैंने दस्तावेज दिए, फिर मेरी फाइल PHQ Bhopal चली गई, वहाँ से मंत्रालय चली गई। तो ये प्रक्रिया इतनी लंबी हो चुकी थी ताकि वो, और मुझे मेरा आदेश दे दिया था रिटायरमेंट का, इसी महीने में दे दिया था, 30/6/2021 को रिटायरमेंट का आदेश दे दिया था। तो चूँकि मुझे एक दिन पहले ही मेरे को आदेश मिल गया, मेरी जन्म दिनांक सही हो गई, 15/6/1967 हो गई सही, तो मेरा जो आदेश दे दिया था वो निरस्त कर दिया और इसमें सारे अधिकारियों का बहुत अच्छा सहयोग रहा।
क्या कारण रहा, कैसे और आपको कैसे उसकी जानकारी लगी?
अब वो चूँकि यहाँ मुझे सन 2018 में मालूम पड़ा कि आपकी जन्म दिनांक ये है, आपका रिटायरमेंट इस तारीख को है, ऐसा मालूम पड़ा। तो मैंने जब से प्रक्रिया अपनी चालू कर दी थी, आवेदन देता रहा मैं, और एंड में उसका नतीजा परिणाम बहुत अच्छा रहा। तो
इसका आपको कितना फ़ायदा मिला, कितने साल का फ़ायदा मिला?
इसमें मुझे 8 साल नौकरी करने का और फ़ायदा मिला है।
8 साल महाकाल की नगरी में आप सेवा करेंगे तो।
तो महाकाल की नगरी में और मैं 8 साल सेवा करूँगा।
एक प्रधान आरक्षक जो थाना यातायात UJJAIN में पदस्थ है, उसके द्वारा कोई जन्मतिथि को लेकर अपने एक अभ्यावेदन, एक एप्लीकेशन विभाग में दिया गया था और उसमें अपने आधार भी स्पष्ट किए थे। उस आधारों को मानते हुए विभाग के द्वारा एक उसमें उसकी बात को स्वीकार किया गया है और इससे उसमें और विभाग में भी इस बात के लेकर बड़ी खुशी है कि उसका एक जो उसकी जो शिकायत थी, उसका जो ग्रीवांस थी, उसको सही तरीके से लिया गया है और उससे वो जब रिटायरमेंट हो रहा था, रिटायर के बाद चूँकि उसका सुधार हुआ है तो निसंदेह उसको उसका जो सेवा विस्तार का भी उसको लाभ मिलेगा।
ब्यूरो रिपोर्ट, Khabar madhya pradesh.